Yes, hello, very good morning everyone. So let's start the session today. आज से देखिए हम लोग क्या करने वाले हैं, कि रोज जो कुछ 5 important चीज हैं, जैसे कि government schemes और sports या फिर कोई जो हमारा rocket जाता है, कोई DRDO कमिशन है, कोई defense commission इस तरह से हम उसको दीरे-दीरे करके चीजों को deal करेंगे, जो कि current affairs का एक important portion है. तो आज मैंने 5 missile रखे हैं आपके साथ deal करने के लिए, बस आपको उसका range थोड़ा बहुत जानना है, कि इसने उसको develop किया है, अगर कोई country उसमें involved है, तो कौन सा country involved है, other than India. So let's start the session, a very very good morning everyone. हन जी, बहुत सारे बच्चे आचुके हैं, बिलकुल very good morning, हाँ थोड़ा सा आज एक दो मिनट जो है, वो हमारे साइट से डिले हुआ है, तो हम रेली सॉरी, ठीके, बस session को लगाने हैं में जो टाइम लगाएं, मैं तो टाइम पर आई जाती हूं, आप लोगों को पता ही है every morning is a chance at new day, सब लोगों ने त्यारी शुरू कर दी है, जोडो शोडो से त्यारी शुरू कर दी है, जिनके इस साल जितने भी exam से उसको निकालना ही है, हर इसमें जो भी कर इंट अफैस आएगा, वो यही 8 से 9 बजे वाले session में आएगा, यह आपको promise है, ठीक है, चले, बहुत बढ़िया, let's start, first question है, कि देखे, यह हम लोगों ने पढ़ा था, Saturday को, किश्वाली डे, आफ्रिका में एक भाशा है, जिस पे एक दिवस है, किश्वाली, क्या बता सकते है, किश्वाली डे कम मनाया जाता है, तो किश्वाली डे साथ जुलाई को मनाया जाता है, दोनी के ब करता है, उनको प्रिजर्फ करता है, तो यह भी एक भाशा है, जो कि विलॉप थोड़ा है, तो यह उसको क्या कर रहा है, इसको सिक्यॉर कर रहा है, इसको प्रिजर्फ कर रहा है, यह एफ्रिका में बहुत जादा बोली जाती है, और most widely spoken in sub-saharan area, सहारा क्या है, डेजर्ट है, सहारा क्या है, डेजर्ट है, जब भी आप लोग डेजर्ट के बारे में सुनते हैं, तो आपको मरुस थरी बहुत गर्मी याद आती है, लेकिन ऐसा जरूरी नहीं है, डेजर्ट कोल्ड भी होते हैं, ठीक है, जैसे कि आपका गोवी डेजर्ट क्या है, कोल्ड है, हमारा लद्दा क्या है, cold है, तो कोई भी ऐसा vegetation, जहाँ कोई भी ऐसा जगा जहाँ vegetation नहीं है, कोई भी ऐसा जगा जहाँ पेड़, पौधा, हर्याली कुछ भी नहीं है, वो क्या है, बंजर, मलब पुड़ा ही वो desert area है, deserted area है, जाधा दर अगर आप देखेंगे, पुड़े world में, त तो वहीं पे desert है, जहाँ पे cold current बहते हैं, थोड़ा सापको घ्यान की बाते कर दी जाएं, तो देखें, दो तड़ा के current होते हैं, एक current होता है, जैसे माली जहाँ यह आपका धरती है, और यह आपका equator है, ठीक है, तो एक जो होता है, कुछ इस तरहा के तरंग, पानी के तरं तो वह obviously गड़म रहेगा, तो यह आपके होगे warm ocean current, और कोई भी ऐसे चीज, जो पोल से equator की ओड़ाएंगे, तो वह obviously थंड़ा होगा, तो वह पानी के तरंगे जो पोल से equator की ओड़ाते हैं, वह होते है, cold current, ठीक है, अब क्या है, कि आप लोग थोड़ा बात, मैं आप चीजे होते हैं, जो गड़म चीजे होते हैं, गड़म क्या एक energy है, तो उसमें kinetic energy थोड़ा सा जादा होता है, half mv square, इसलिए गड़म हवा हमेशा उपर की ओड़ जाती है, और वह हवा बादल बनाती है, ठंडे हवा में उतना जादा energy नहीं होता, कि वह उपर की ओड़ जा आस पास cold current है, तो आफरिका के भी western portion में cold current है, जिसके कारण हवा उपर नहीं जाती है, और आफरिका के जो northern portion है, वहाँ बारिश नहीं होती है और वहाँ desert बन जाता है, तो यह है छोटी सी desert की कहानी, हमारे देश में कौन सा desert है, यह आप comment section में फटा फटा बताईए, चले बढ़ी हम, next, yes everyone, ma'am polytechnic वाले student जिनने अभी last semester का exam दिया है, हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल, exam दे दिया है, result आ जाएगा, डाल दीजे form, ठीक है, बिल्कुल, थाड है, हाँ, हाँ, बिल्कुल अगनी पत्योजना girls के लिए भी है, क्यों नहीं है, forgiveness, जे माफी देने का शमा दिवस हमने मनाया है, साथ जुलाई को ही मनाया है, तो आजकल इंसानियत में ये सब भी जरूरी हो गया है, जी ट्वेंटी, देखें, जी ट्वेंटी क्या होता है, कि 20 ऐसे देश, जो की चाहते हैं, जिनका पुड़ा economy जो है, वो emerge होड़ा है, develop होड़ा है, developing phase में है, और जो चाहते हैं कि आगे जाकि वो developed country बन जाए, education पर बात कर रहे हैं, development पर बात कर रहे हैं, उनको हम कहते हैं, G20 देश, बहुत अच्छा लग रहा है, आप लोग इदम चटा चट आंसर दे रहे हैं, यानि कि जस साटेड़े को पढ़ है, तो ये जो group of 20 देश है, इस साल 2022 मे ये जो host है ना इसका, वो है इंडोनेशिया, ठीक है, तो president भी इंडोनेशिया है, host भी वही है, अगले साल पहली बार भारत 2023 में इसको host करने वाला है, G20 के बारे में ये आप जानते हैं, और नीति आयो के CEO थे, है ना, तो वो अब CEO नहीं, vice president थे, तो वो अब retire कर चुके है vice president थे के CEO थे, बताओ, अमिताब कांथ कौन थे, परमेश्वर अयर है CEO, है ना, और सुमन बेडी है, vice president, ठीक है, इसके पहले CEO थे, अमिताब कांथ, और, हाँ, और इसके पहले vice president थे, राजीफ कुमार, ये सब याद होगा, किस organization का बात होड़ा है, नीती आयो का बात होड़ा है, है ना, और नीती आयो के chairman कौन होते है, तो chairman हमिशा प्रधान मंतरी होते है, prime minister होते है, तो ये जो, अमिताब कांथ जी थे, ये नीती आयो के CEO थे, अब अब शर्पा, यानि कि भारत को ये प्रतिनिधित्व करेंगे, जी ट्वेंटी के meeting में, क्लिर है, एक बात और समझ जाएगा आप लोग, कि जब आप लोग थोड़ा सा इतिहास पड़ेंगे, तो आप जाएंगे, नाइटीन हंड़ा है, नाइटीन हंड़ा है, जहां पे क्या पना था, प्लानिंग कमिशन बना था, ठीक है, प्लानिंग क प्लानिंग कमिशन का टोटल बारा फाइफ यर प्लान बना, जो कि जाके समाप्त हुआ, और फिर फाइनल यसी बीच में, दो हजार पंदरा में क्या आगया, दो हजार पंदरा में, एंडिये सरकार ने क्या लेकर आएंगे, यह लेकर आएं नीती आयोग, ठीक है, नीती आ इसके और इसके चैर्मेन हमेशा प्रधान मंत्री जी ही होते है, इतना आपको क्लियर हो गया है, बहुत बढ़िया, चले next question, next question आप देख सकते हैं यहाँ पर कि India का record है कि 11 साल में यह सबसे ज़्यादा service sector में बढ़ोतरी की गई है इसके द्वारा, तो आप बताएगे कि किस महीने, किस महीने सबसे ज़्यादा service sector, industry किस महीने सबसे ज़्यादा बढ़ोतरी हुई है, बिल्कुल, तो यह हुआ ह जून 2022 में हमारा service sector, जैसे कि पढ़ाना, डॉक्टर बनना, इंजीनियर बनना, कोई भी किसी को service प्रोवाइड करना, restaurant में काम करना, यह सब क्या है, service sector है, factory में काम करना, industry में काम करना, secondary sector है, और raw material से related काम करना, agriculture करना, primary sector है, economy में अभी तक 3 sector है, यह जो artificial intelligence और यह सब आ रह है, ठीक है, चले, next, सिक्षा संगम, ठीक है, सिक्षा संगम, अखिल भारती है, सिक्षा संगम, तो इसको कहाँ पे, अभी मोदी जी ने इन्वरेट किया है, वी 2-3-4 दिन पहली की बात है, बहुत बढ़िया, चंदन सिंग, तुम तरह मिना नाम रोशन करों के, बहुत एक दिन का, यह सम्मिट रहा है, next question है, कि Boris Johnson, यह प्रधान मंत्री नहीं रहे, इन्होंने, step down करना याने कि, resign कर दिया है, प्रधान मंत्री पद से क्या, बता सकते हैं, कि Boris Johnson, कहां कि, प्रधान मंत्री नहीं रहे, अब मलब, ऐसा नहीं कि, मलब resign किया है, बस, जैसे कि, हाँ, ठ प्रधान मंत्री का, कहां कि, former president का भी निधन हुआ है, Sinzo Abe, कहां के थे, वो भी बता दीजे, तो वो जपान के थे, बिलकुल, कौन से, अभी नेता है, actor है, जो कि कहते हैं, कि मैंने face कियाता, blindness disorder, तो यह Brad Pitt है, जो कि कहते हैं, कि हमने, blindness disorder को देखे, यह, बलब, almost, अंधया हो के, दुनिया का सबसे बड़ा actor बनना, बड़ी बात है, तो अगर आप से पूछा जाएगा, कि, prosopagonosia, यह किस बिमारी से related है, तो आप बोलिएगा, कि, देखे, यह, ब्लाइडनेस ओर्डर से related है, यानि कि, अंधया, जो होते हैं, तो, मलब, आँख के बिमारी से related है, बस MD और CEO कौन है, एक अवीवा life insurance करके company है, तो अभी news में इसलिए याद रख सकते हैं, कि, असित रथ जो है, वो MD and CEO है, अवीवा life insurance company की, और मन्नापूडम finance company, ठीक है, मन्नापूडम gold loan, अक्षे कुमार का ad, आप लोग देखे होंगे, तो मन्नापूडम finance company, जो है, वहां के MD और CEO कौन है, तो वहां पे है, VP Nandakumar, VP Nandakumar, जो है, वो MD and CEO है, मन्नापूडम gold, मन्नापूडम finance company के, ठीक है, यूनाइटेड नेशन mission in South Sudan, South Sudan में यूनाइटेड नेशन एक mission भेज रहा है, और गर्व की बात ये है, कि, यहां पे इस mission को, जो force commander रहेंगे, उस पूरे force के जो commander रहेंगे, commanding officer रहेंगे, वो भारत के Lieutenant General है, और उनका नाम क्या है, Mohan Subramanyam नाम है, ठीक है, Mohan Subramanyam को United Nation, अपना force भेज रहा है, South Sudan में, और यहां पे ये रहेंगे, ठीक है, बहुत बढ़िया, Next, Narobi Flies, ठीक है, Narobi, जो कि Kenya का capital है, यहां के मक्खी के कारण skin disease होता है, ठीक है, skin disease हो रहा है, क्या पता सकते हैं कि भारत में ऐसा कौन सा state है, जहां पे ये Narobi Flies मक्खी आ गई है, तो ये कौन सा है, कितना कौन सा है ये, बहुत बढ़िया, तो ये देखे, सिक्किम है, सिक्क होगे होगे, ये सब जो है, मक्खी मच्चड, ये सब क्या होता है, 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 ये सब क्या होत तो इस तरह से वहां पर इस तरह से ऐसा कुछ होता है यह सब जो उपर का पाथ है ना यह जो पॉल इन ग्रेंज आपको दिख्ड़ाइस को आम एंथर बोलता है ठीक है और यह जो नीचे जो जहां से निकल रहाइस को हम स्टिगमा बोलता है, तो जैनरलि बोल आ जाता है कि यह स्टिगमा जो है वो requests पोल का female part है और जो ये एंथर हे ये फूल का male part है अजह होता है ना ठीक हैए तो ये फूल का male part है अगर कोई मखी या कोई भी चीज जो भवडा होता है तो इस पर दढ़े गयर कि इस पर बैठ जाए या हवा या spy तो ये चाहत तो ये सब आ ये सारे factors of pollination तो क्या होगा कि pollen green इस पे गड़ जाएगा जह पॉलेंग इस पे गड़ेगा तो उसके बाद सब कुछ जो कुदरत में सबसे important part है क्या होता है? Pollination होता है यानि male part जो है वो female उसमें चला गया body में और अब यहाँ पे germination of seed होगा तो यह pollination का फुरा प्रोसेज हाँ खुद से भी गिर जाता है अगर एक ही फूल में गिरा तो self-pollination एक plant से दूसरे plant में गया तो cross-pollination एक भवड़ा फूल पे बैठा वो जाके दूसरे फूल पे बैठ गया वहाँ पे वो गिरा दिया एंथर को तो वो cross-pollination हो गया इस तरह सब चीजों को पढ़ते हैं और कहत नहीं होगा तो फिर germination कैसे होगा फिर कैसे होगा हम लोग का crop wind और पानी पे ही हम निडभर डाय जाएंगे राइट तो इस तरह से आप थोड़ा बहुत इन चीजों को भी समझ यह बैलोजी है है ना बाकी तो हम लोग static portion एक बज़े सब बात करते ही डाते हैं अभी quality चल र है हम भी इसी country का भी लिया हैं वीजार है हम भी इतना गोल्ड मिल जाएगा तो फिर क्या ही यूगांडा में मिला है ठीक है गर्मी बहुत जादा होगा तो ठंड में जाएंगे आप लोग exam के बाद ओके तो यूगांडा government ने ये बात कहा है next आप देखे UK ने UK याने की United Kingdom पहली बार कहा है कि एक country के साथ हम अपना data share कर रहे हैं एक country कौम अपना जो भी data है उसको दे रहे हैं तो यह किस country को देंगे यह देंगे South Korea को ठीक है South Korea को पहली बार UK ने यह बात बोला है mind master winning lesson from a champion's life in the memoir of तो एक व्यक्ती ने यह किताब लिखा है mind master देखते ही आपको याद आ जाता है कि हम लोग chess का बात करें कल हम जुमान जी देख रहे थे तो जुमान जी याद आ रहे है ठीक है तो हम लोग chess का बात कर रहे थे हैं तो यह आप देख सकते हैं और यह विश्व जो author है Suzanne Ninan इसके साथ इनके साथ लिखे है आनन्द और Suzanne ठीक है Suzanne फिर आप बोल रहे है one district one product one district one product यानि की एक जिला में एक प्रोड़क्ट को इसम फेमस बना देना है तो यह आप जानते हैं कि उत्तर प्रदेश सरकार की बात है उत्तर प्रदेश चाहती है कि open network for digital commerce में one district one product तो टेरा कोटा होता है की दिन टिक्ति चीजों को बनाना टेरा कोटा मिटी के चीजों का हाथी गोड़ा चुटक चुटक चीज बनाते पहले हम लोग बच्पन हुआ किचन सेट बहुत खड़ीते थे नवरातरी के टाइम तो ये आपका गोड़क पूर में है ठीक है चले फिर नेक्स आप देखे हां किचन सेट को बहुत सीरिसली लिया जाता था और अगर चूले पे कोई कोई चीज जाला गया है उसमें और थोड़े दर बाद निकाला गया त तरह से लोग खेलते थे अब तो खाली वीडियो गेम खेलते हैं हम लोग के जमाने में ये सब भी खेलते थे हम लोग ठीक क्ले का गुड़ पुड़ा ही अंग्रेज हो तुम लोग ना क्ले बहुत बढ़िया हां तो अब देखे कि कौन सा स्टेट कह रहा है कि फॉर्स्ट राइट तु हेल्थ बिल भारत में राइट तु हेल्थ राइट तु हेल्थ को इंट्रिद्यूस कराया जाएगा देखे आज अगर आप एक बजे फ्री हैं तो आज आईएगा वन पीम पॉलिटी का क्लास चल रहा है उसमें आज हम लोग सिटिजन्शिप पढ़ेंगे इसमें जो सबसे इंपोर्टन चीज़ है वह है 21, 21 में लिखा हुआ है राइट तु लाइफ तो राइट तु लाइफ में ही जो जितना भी चीज आपका आता है कि राइट तु प्राइवेसी हो गया राइट तु पर्सनल लिबर्टी हो गया यह जो हेल्थ वेल्थ है सब में आजाएगा ठीक है राइट तु लाइफ अर्टिकल नमबर एकीस याद रखेगा और 86th constitutional amendment से यानि कि संसोधन से 2002 में बाद में जोड़ा गया था आर्टिकल नमबर 21 का A portion जो की था राइट तू एजूकेशन यानि कि 6 से लेकर 14 साल के जो बच्चे है उनको सिक्षा का है हमारे समविधान में इसको इंट्रिद्यूस करवाया गया था यह सब कुछ static portion है जो आपको पता होने चाहिए चले ठीक है तो यह राजस्थान है राजस्थान अपना एक बिल लेकर आया है जो कि क्या कहता है राइट तू हेल्थ कहता है ओके नेक्स्ट है कि 1st campus based IT business incubator त यह इंजीनियस अर्ड़ा पे होती है ठीक है हां तो यह जो चोटा चोटा बच्चा बादा होता है तो उसको शीशा में रखते हैं ने सुंदर से क्यों रखते हैं क्यूंकि अभी वो प्रकृति इतना ता प्लिशन रिशन है उसके हिसाब से अभी वो डिवलप नहीं किया ह तो वो डिवलप जब तक होगा इसके लिए रखते हैं तो उसी तरह से जो छोटे छोटे स्टाट अप कंपनी है अगर बाहर के जगा पे देखा जाए तो इतना पैसा होता नहीं उनके पास तो उसको भी इंक्यूबेटर में रखा गया है ताकि वो अच्छे से डिवलप कर जाए और ये इंक्यूबेटर बंगलादेश ने इसको रखा है शेख हसीना यहां की प्रधान मंत्री है काफी स्ट्रॉंग लेडी है चिटागॉंग के बारे में आप लोग यहां पर देख सकते हैं तो चिटागॉंग जो है जब आप इतिहास पड़ेंगे 1932 का टाइम था जब एक व्यक्ति थे जिनका नाम था सूरे सेन है ना सूरे सेन तो उन्होंने चिटागॉंग अंदोलन किया था अब बंगलादेश में चला गया है यहां पर कुछ-कुछ फीमेल का बड़ा अच्छा रोल था जैसे कि प्रिती लाता फिर बीना दास जो की पॉइंट ब्लै अब इनका नाम कौन है बिलकुल तो जैश्री वी उललाल इनका नाम है यह खुच से कंपनी बनाई और खुच से बहुत आगे गई और अब इनके पास 5% अरिस्टा अरिस्टा कंपनी उसका भी स्टॉक है और यह फॉब मैग्जीन ने एक लिस्ट बनाया है अमेरिकन अमेर पंद्रवे रैंक पे हैं यह भारतिय मूल की अमेरिकन विमन हैं ठेक हैं MD और CEO SBI General Insurance Company के कौन बन गया है तो यहां पे General Insurance Company के परितोष्ट रिपार्थी बन गया है उतना यह इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन फिर भी आप देख लिए नेक्स्क्रेशन इस स्टार्टप स्कूल इंडिया तो स्कूल में अब स्टार्टप को और ज्यादा फेलिसिटेट करने के लिए यह किस ने लांच किया है हम लोगों ने इसको साटरड़े को पढ़ा है कि गूगल ने इसको लांच किया है ठीक थोड़ा बहुत आप मेरा बात सुनिये अब दिली में अरुन जेटली जी का मेमोरियल लेक्चर ठीक है तो इसको इनौग्रेट किया गया है मोदी जी द्वाडा नेक्स्ट आप देखें चाटीसवा नैशनल गेम होने वाला है देखें यह पूछा जाता है कि कितना वा कितना संसकरन होने वाला है तो 2022 में चाटीस वस्वा नाशनल गेम होगा और ये गुजरात में होगा गुजरात के CM के नाम है भुपेंदर पटेल जी और ये होगा आपको सेप्टेमबर से लेके अक्टूबर के बीच में लेकिन आप लोग अपना नाशनल गेम का तयारी कीजिए ठीक है अब आप जानते हैं कि श्रिलंक में पूरा इदम राज समाला हुआ था गोटा बाया राजय पक्षे जो की प्रेसेडेंट है महीं महिंद्रा राजय पक्षे जो की प्राइम मिनस्टर थे फिर उनको हटाया गया राम सिंगे को लाया गया पता ये सब कहानी आपको ठीक है तो गोटा बाया राजय पक्षे प्रेसेडेंट है श्रुलंका के और आप इनको अपने घर से भागना पड़ा क्योंकि लोग आगे वहाँ पे खर्ची खर्ची एक पूजा है जो कि तुरुपूरा में मनाया जाता है तुरुपूरा जिसका अगर तल्ला है तुरुपूरा एक ऐसा राज्य है जो कि अल्मॉस्ट एटी पॉर्सेंट टक बंगलादेश में घुसा हुआ है मलब उसका पूरा बॉर्डर जो है ज्यादादर बंगलादेश में है और आर्के गुपता जो है वो बन गए डीपिटी एलेक्शन कमिशनर और अब आर्के गुपता बनगे है डीपिटी एलेक्शन कमिशनर ओफ इंडिया जब हम लोग पॉलिटी पढ़ेंगे और अभी डेटेल में तो आर्टेकल नंबर 324 में देखेंगे कि एलेक्शन कमिशन ओफ इंडिया होता है जो कि देश में इंडिया में और स्टेट में भी यूनियन में भी और स्टेट में भी जितने एलेक्शन होते हैं उसको कंड़क कड़ाता है C.A.M. ये सब का जो एलेक्शन होता है M.L.A. का एलेक्शन, P.M. का एलेक्शन, M.P. का एलेक्शन, प्रेसेडेंट का एलेक्शन, ये कौन कंड़क कड़ाता है? एलेक्शन कमिशन of India, election commission of India कड़ाता है, तो आप बोलेगा फिर state election commission को उन्ची करता है, तो state election commission जो है, वो local body जैसे कि municipal cooperation, municipality, panchayat, ये सब का election जो है, वो कॉन conduct कड़ाता है, state election commission कड़ाता है, और election commission of India, union और state कड़ाता है, article number 324 में है, और जो इसमें पहले क्या था, कि पहले खाली, एक ही व्यक्ती थे, election commissioner, जिसको कहते थे, लेकिन फिर बोला गया कि नहीं, एक आदमी से काम नहीं चलेगा, एक को बनाईए chief election commissioner, और उनके अंदर दो को बनाईए election commissioner, ठीक है, तो इस तरह से इसको बनाया गया, और यह या तो 6 साल के कारियाले में रिटायर कर जाते हैं, या तो अगर इनका 65 साल हो गया है, तो रिटायर कर जाते हैं, जो भी दोनों में से पहले हो जाएं, यह रिटायर कर जाते हैं, ठीक है, इतना आपको समझ में आ गया है, next सब देखेंगे कि उत्तर प्रदेश first state to have 13 expressway in the nation उत्तर प्रदेश एक ऐसा रज्य बन गया है जहां पर 13-13 expressway है बहुत अच्छा सब को जदम fast चलेगा वहां पर अब देखें मलेशियन ओपें बैडमिंटन के लिए होता है अठाइस जून से लेके 3 जुलाई हुआ अब इस में कौन क्या जीता तो अगर आप मैं सिंगल में देखेंगे तो विक्टर एकसल तो ने डेनमार्क के है विमन सिंगल में देखेंगे तो इं तान नोन जीती है तो कि थायलेंड की और यह सा आप से पूछा नहीं जाएगा इसको ध्यान रखेंगा तो अच्छी बात चलें next अप देखें कि India Indian Air Force और PNB Bank ने Memorandum of Understanding sign किया है PNB Raksha Plus Scheme कе लिए. तो Indian Air Force ने किस Bank के साथ Memorandum of Understanding sign किया है Raksha Plus Scheme के लिए तो PNB के साथ sign किया है। Rajasthan ने ये कौन है अशोग गेहलौत्वा के CM ठिक है Right to Health Bill launch कर दिया है Western Railway Open longest Skyway तो Western Railway ने Skyway बनाया है, ठीक है, Connecting Mumbai's Bandra Terminus to Khar Station, तो Khar Station के साथ Bandra को Connect किया गया है, Western Railway द्वारा Skyway बन गया है, Dalai Lama visit to lay after four years, can fuel the fumes between India and China, देखे, चाइना नहीं चाहता है कि हम लोग Dalai Lama को शडन दे, लेकिन भारत वसुदेव कुटुमबका मानता है, कोई भी व्यक्ति अगर हम से मदद मागने आएगा, तो हम उनको जगा देते हैं, तो Dalai Lama जो कि चाइना के हैं, और चाइना वाले इनको नहीं मानते हैं कि ये हेड हैं, लेकिन इंडिया ने इनको जगा दिया है, बुद्धिजम को स्प्रेड करने के लिए और जो भी बाते हैं, और अब ये फिर आएं, चार साल बाद ले में, इस कारण से चाइना के साथ हमारा तनाव बढ़ सकता है, ओके, अमिज शा ने अन्वील किया है स्टैचू अफ पीस, तो ये ध्यान रखेगा कि जो स्टैचू अफ पीस है, वो स्वामी रामानुजन चार्या के लिए है, ये सब पूछा जाता है कि किसके मलब किन को डिगनिफाइ करने के लिए हम लोग उने स्टैचू अफ पीस बनाया है, तो स्वामी रामानुजन चार्या के लिए बनाया है, अमिज शा ने इनागरेट किया है, स्वानिधी मोहतसव आप जानते हैं कि स्वानिधी में हम लोग स्ट्रीड वेंडर्स हैं और जो मदद रहे हैं और हर्दीब सींख पूरिजी नहीं इसको launch किया है मोहतसव launch कर दिया है क्यों launch करते है मोहतसव? क्योंकि scheme तो हमने बना दिया लेकिन जो जरुरत मंद हैं उनको तो पता ही नहीं है न स्कीम के बारे में तो इसी लिए हम लोग क्या करते हैं कि इस तरह से मुहत्सब लॉंच करते हैं ठीक है तो एक्जिक्यूट एन एपी नाशनल एजुकेशन पॉलिसी दो हजार बीस में आया है ठीक है तो यह न्यू पॉलिसी है प्रधार मंत्री जी ने अखिल भारतिये सिक्षा संग्दम को वारा नसी में लॉंच किया है नेक्स आप देखेंगे दो दिन का ट्रेनिंग होगा डिजास्टर मैनेजमेंट ओफ म्यूजियम है लड राश्ट्रपती भवन तो डिजास्टर मैनेजमेंट यानि आपदा प्रभंदन के लिए यहां पे दो दिन का ट्रेनिंग करवाया जाएगा राश्ट्रपती भवन म next mission कुशल कर्मी mission कुशल कर्मी दिल्ली गवर्मेंट का है उनके लिए जो की काम करते हैं लेकिन उनको काम में थोड़ा सा कॉशल सीख लें अगर स्किल सीख लें तो उनको काम में ज्यादा फाइदा मिलेगा ठीक है तो अब थोड़ा बहुत question का आप लोग answer दीजे भारत में first ever animal health summit ध्यान से सुनिएगा कल यही question पूछेंगे फिर आप लोग सही बताइएगा आज थोड़ा गरबर होगा तो कोई बात नहीं तो भारत में first ever health summit कहां पे launch किया गया है मुंबई में, हैदरबाद में, दिल्ली में की कोलकता में हाँ एक काम कर दो यार थोड़ा like कर देना like कर दो session को भी लग जाएगा कि जतना लोग देख रहा है देखो हम maximum question करते हैं कि एक भी second आप लोग का waste ना हो ऐसा नहीं कि पकड़बकड करते रहें और पढ़ने के लिए कुछ रहें नहीं तो first ever animal health summit जानवर के स्वास्त के लिए हम लोग सम्मेलन कर रहें और यह जो सम्मेलन होगा यह देखे दिल्ली में होगा ठीक है तो animal के स्वास्त के लिए जो सम्मेलन हम लोग कर रहें एक NASC complex करके है दिल्ली में वहीं पर हम लोग इसको करेंगे 6 जुलाइ को यह हुआ है ठीक है अगला question आप से पूछा जा रहा है कि देखे IMF International Monetary Fund तो दुनिया भर में जतना भी अर्थ विवस्ता है इसके बारे में बात होती है अर्थ शास्त्र के बारे में बात होती है बहुत बड़े-बड़े अर्थ शास्त्र आएं गए आडम्स में था आप लोग सुने होंगे है ना तो अब इस पुरा एगो वाल है जैसे ही रो ही रन का फोटो लगता है ना वान है यह है Gita Gopinath, ठीक है Gita Gopinath, second Indian है, क्योंकि आप जानते हैं कि first तो यह रघुडाम राजन को मिल चुका है यह honor, अर्थर शास्त्री का, लेकिन first women है, first women है, second Indian है, second Indian है, first Indian बोल देते है, second भारती है है, रघुडाम राजन के बाद, और first women है Gita Gopinath, okay, next आप कि भारत ने select किया है, India selected for UN UNESCO panel, on intangible culture for a period of, intangible शब्द का क्या मतलब होता है, कि अगर हम बोलेंगे, कि यह board, बहुत साल पुडाना है, बहुत साल, करोडो साल पुडाना है, ठीक है, और यह देखें, बहुत तो इसको हम बचा के रखेंगे हैं, ताज महल से भी पुडाना किजे, यही board आपको exam में, success दिलाएगा, तो आप लोग इसको छू सकते हैं, हम भी छू सकते हैं, लेकिन अगर हम dance करना शुरू कर दें, तो आप लोग dance नहीं touch कर सकते, गाना काएंगे, तो गाना नहीं touch कर सकते हैं, है ना, painting कर रहे हैं, painting क आप touch कर सकते हैं, तो जो चीज टच हो सकता है, wall, monument ये सब, वो tangible हुआ लेकिन जो चीज टच नहीं हो सकता है जो से dance, गाना, है ना तो ये intangible हुआ तो intangible और tangible का मतलब आप समझ गया है UNESCO में पैनल बाढ़ता है तो भारत ने कहा है कि इस panel में हम participate करेंगे चार साल के लिए बैठता है तो भारत ने ये 2022 से लेके 26 तक का टाइम लिया है तो भारत क्या करेगा कि इस समय ये इसका member रहेगा इस चार साल में UNESCO panel for intangible culture के लिए और ये बार बार रहता है पहले भी रह चुका है 2006 से 10 तक और फिर 14 से 18 तक, ठीक है चले तो भारत को इस समय के लिए डाला गया है फिर देखें market research society market का research होता है उसके लिए एक society बना है इसके भी अध्यक्ष बनते हैं न्यूज में हैं तो बता देते हैं आया तो ठीक, नहीं आया तो बहुत अच्छा तो मनीश मक्खी जानी तो मनीश मक्खी जानी यह बन गया है इसके अध्यक्ष market research society of India के यह देखेंगे market में क्या चल रहा है महंगाई, यह सब चीज़े देखेंगे who has become the first captain in the history of T20 cricket to record 13 successive T20 winnings तो 13 लगतार T20 winning यह कर चुके हैं कि कौन से ऐसे captain है जो इतने successful बन गया है बावर आजम भी आज़कल बड़ा अच्छा कर रहा है पाकिस्तान में एक ही व्यक्ति काम का काम कर रहा है बलब काम का काम ही हो ना ठीक है तो यह Rohit Sharma जी है ठीक है Rohit Sharma बोलते हैं इनको कि टालेंट बहुस जादा है लेकिन टालेंट से जादा हमेशा महनत काम आता है तो अब यह महनत भी कर रहे हैं और देखें रिजल्ट आपके सामने है आप लोग में भी अगर टालेंट का कमी होगा चिंता मत कड़ेगा, टालेंट को एक काम ने आता है रिजल्ट आता है महनत से हाँ टालेंट में एक फाइदा होता है कि उतने ही महनत में और जादा बहतर रिजल्ट आ जाता है तो आप लोग भी महनती बनिएगा ठीक हैं? which Indian cricketer has been invited as the guest of honor in Indian film festival Melbourne तो a film festival होड़ा है अब जानते हैं क्रिकेट और फिल्म का बहुत बुडाना रिष्टा है तो ये Indian cricketer है जिनको बुलाया गया है इनका नाम है कपिल देव जी Melbourne कहां है तो ये तो है आपका Australia में और कपिल देव जी के पर ही बना था ये 83 जोगे पुटपिट गया बुड़ी तरह से कोई बात नहीं लेकिन फिर भी उनको बुलाया गया है 1983 में लोग वर्ल्ड कप जीते थे पद्मविभूशन देखें ये सवाल हम डालें इसलिए हैं क्योंकि अगर आप से पूछा जाएगा जैसे अभी जपान के जो प्राइम बाइड़ अनका निधन हुआ ना जपान के प्राइम इसलिए निधन हुआ ऐगाे थेयर रोगया जिन को ऊसे तूbold 각 हमें यह किस field से हैं तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि राज्य सबहा में president क्या करते हैं बाड़ा लोगों को किस field से nominate करते हैं science से, art से, social service से ठीक हैं और literature से literature यह चार field में जो लोग eminent होते हैं जो बहुत अच्छे प्राख्यात विख्यात लोग होते हैं, उनको President, कौन करेगा? President, कहां करेगा? Spread Rajya Sabah में करेगा, उनको nominate कर देते हैं, लोग सबा हमें, पहले Anglo-Indian से दो लोगों कर देते हैं, अब नहीं करते हैं, ठीक है? तो उनको nominate करते हैं, उसी तरह से ये जो हिगाडे जी है, ये philanthropist है, philanthropist यानि की अपना फाइदा छोड़ कर दूसरों की मदद करने वालों को हम लोग philanthropist person कहते हैं, तो देखें, total 12 लोग को करेंगे, किस article में लिखा है, article number 80 में लिखा है, कि राज्जी समा में 250 लोग होंगे, जिसमें से 238 लोग indirect election से आएंगे, और 12 लोग जो हैं, उनको president आकर nominate करेगा, ओके तो PT उशा को भी किया गया है, PT उशा धावक है, आपको पता ये, music legend को भी किया गया है, और ये जो spiritual leader और philanthropist है, हिगाडे जी, इनको भी किया गया है, ठीक है, हरियाली मोहतसफ, ये तो हम मोहतसब में, tree festival आया है, ठीक है, तो इसको अब inaugurate किया गया है, ठीक, मुआफ खोत सौंग, ये क्या है, वेर 1.2 billion years old ground water has been discovered, तो एक जगा है, खोत सौंग करके, अब आप से पूछा जाएगा कि मुआफ खोत सौंग, recently in news, क्यों न्यूस में है, ये कहां पर ये जगा है, तो आप बताएंगे कि मुआफ खोत सौंग जो है, वो South Africa में, यहाँ पे already uranium और gold भी है, ध्यान से सुनिये, कल यही सब पूछेंगे, तो पड़ा पड़ा आंसर दीजेगा, ठीक है, नेक्स आप देखेंगे कि Amit Aha, Amit Aha नहीं लिखा हुआ है, Amit Shah लिखा हुआ है, ठीक है, त ठीक है, हाँ, रामा नो जो अचार रहे के लिए, इनागरेट किया गया है, Statue of Peace, तो यह कहाँ पे इनागरेट किया गया है, Amit Shahji ने इसको इनागरेट किया है, कहाँ पे, Shri Nagar, Jammu and Kashmir में, ओके नेक्स्ट, नेक्स्ट आप देखेंगे, Getting the Bread, यहाँ साटरेडे को आपको प्लीज गलती मत की जेगा, तो whose debut book, यानि की पहली बाड़ी किताब लिखेंगे, Getting the Bread, Zen, Zen, Z, Way to Success, यह साक्षी मलक ने लांच किया है, और यह किताब लिखा गया है, Prathna Batra Dwarra, Prathna Batra Dwarra, इसको लिखा गया है, साक्षी मलक ने इसको लांच किया है, ठीक है, इनका एक अप अभी लिख दिया है, स्वानिधी महत सब अभी अभी आपने देखा है, कि दिल्ली में इसको लांच किया गया है, तो किसने लांच किया है, या बता सकते हैं, तो स्वानिधी महत सब हरदीप सिंग पूरी द्वारा लांच किया गया है, दिल्ली में, अभी पढ़ें हम अफेर्स में जो लोग काम करते हैं, उनको और ज़्यादा कोशल प्रोवाइट करना इसका में एम है, फिर आप देखें कि Confederation of Indian Industry के President कॉन बने हैं, ये तो दो तीन देन से हम लोग पढ़ रहे हैं, कि जो भी हमारा Indian Industry है, उसका एक Confederation बनता है, उसका एक पुड़ा सम्मेलन पढ़िसंग बनता है, इसको आप बोल सकते हैं, तो यहां पर President कॉन बन गया है इसके, तो President बने है स्किल देने के लिए, ठीक है, आज का जो मेन चीज़ है, जो हम आपको बताना चाहते हैं, देखें, आभी नाम कुछ मिसाइल्स का यहां पे लिस्ट लिखें, एक है ब्रमोस, एक है ब्रमोस टू, यह अस्तर है, यह निर्भे है और यह हलीना है, तो यह पांच मिसाइल है, अब आप से क्या पूछा जाएगा, Supersonic, Supersonic का क्या मतलब होता है, कि sound के speed से जादा, ठीक है, अगर यह hypersonic होगा, यानि कि sound के speed से पांच कुना से भी जादा, अगर यह transonic होगा, यानि कि sound के speed के बड़ाबर, और hypersonic होगा, यानि कि sound के speed से कम, तो Supersonic cruise missile, fastest cruise missile है, यह पूरे दुनिया का, 290 km का रेंज है, यानि कि यहाँ पर चोड़ा जाएगा, तो ऐसे उड़के, 290 km तक है, ट्रावल कर जाएगा, ठीक है, और एक है, ब्रम्होस 2, जो की hypersonic है, यानि की supersonic से भी जादा फास्ट है, तो यह भी सेम ही range है, तो इस ब्रम्होस क को छोड़िएगा, तो यह हवा में ही जा के अटाक कर देगा, तो यह basically विमान उड़ाने के लिए काम आएगा, air to air समझे के होंगे, तो यहाँ पे, सामने से अगर कोई आ रहा है, ऐसे plane, aircraft, और ऐसे आ रहा है, तो यह अस्त्र छोड़ा, यह भी अस्त्र छोड़ा दोना एक मतलब नहीं है, इसका range बहुत जादा है, range इसका बहुत जादा है, भले speed जो भी हो, बहुत दूर तक यह travel कर जाएगा, और एक है हेलीना, यह देखे क्या होता है, हेलीना के बारे में हम आपको, देखे सब आता है, इसले बता आ रहे हैं, अज़र टाइम पास नहीं चल रह जादा है, और जब आप इस ना को हेलीकॉप्टर से छोड़ेंगे, तो हेलीकॉप्टर का हेली और इसका ना, तो हेलीना आ जाएगा, और यह क्या करेगा, जैसे हेलीकॉप्टर इससे ऐसे छोड़े, अब इसके बार में पढ़ेंगे, तो वो सामने वाले हेलीकॉप्टर, जैसे यह हेलिकॉप्टर से छोड़े और कहीं आप गिरा दीए तो अब वो दुश्मन का टैंक उड़ा देगा तो ना कही मिसा direction है यह यानि कि δुशमन का टैंक उड़ाने का काम आता है लेकिन इतना हम गी हल्का है कि दुष्टमंगर से भी सोड़ा जा सकता है इसको टोकना गलत बात है तो यह आप ब्रह्मोस के बाड़े में ब्रह्मोस मिसायल के बारे में अब देके ब्रह्मोस के बारे में पुछा क्या जाएगा पसे तो Brahmos के बारे में क्या पूछा जाएगा? सूपर सॉनिक है और टू वाला क्या है? हाइपर सॉनिक है यह Indian Propulsion System है यानि कि हम लोगा Missile है ठीक है? Airframe, Power Supply और Indigenious Component यानि कि भारत में ही यह बना हुआ है और इसको successfully test fire किया गया है अब यह दो लोग ने मिलके बनाया है एक तो हमारा DRDO है Defense Research and Development Organization और एक है MPOM, Russia का तो Russia के साथ मिलकर इंडिया ने इसको बनाया है ठीक है? दो नदी के नाम पे है एक Moskava ऐसे तो Moskow रश्या का capital भी है Moskava नदी का है और Brahmaputra तो Brahm यहां से आया है Brahm और इसका Mosk यहां से आया है ठीक है? Brahm Mosk इसमें दो स्टेज है दो स्टेज है एक है सॉलिट स्टेज ठीक है? और एक है लिक्विट स्टेज हम एक दिन पेड में आपको पढ़ा रहे थे हैं कि राम जट और स्क्राम जट में क्या आनता है? अगर इंट्रेस्ट है तो आप जान सकते हैं यह सब राम जट क्या होता है? स्क्राम जट क्या होता है? आजकल डूएल राम जट भी आ गया है तो यह सब भी हम लोग पढ़ते रहते हैं तो अपना-पना इंट्रेस्ट का बात है जिसको interest होता है वो पढ़ता है तो अब इसका range आप जाने हैं कि करीवन 300 km तक है तो अब देखे पूछा क्या जाएगा मालीजे लिखा जाएगा कि ब्रम्होस्र 5000 km तक इसका range है तो एक्जाम वाला यह थोड़ी जाता है कि तुम रट के बैठे हो कि कितना range है एक्जाम वाला बस चाता है कि तुमको idea रहे तो 3000 km तक इसका range है ठीक है और यह आप देख सकते हैं यही ब्रम्होस के बारे में बस इतना ही पूछा जाएगा आपस वर्जन इस सम्टाइम यह धुरुवस्त्र की तढ़ा भी है ठीक है तो ब्रम्होस्त्र अभी आ रहा है उसमें भी पांच तरह का अस्त्र है उसके बारे में लोग देखेंगे तो यही सब बाते हैं बाकी यह हम लोग आगे के क्लास में भी और इसको पढ़ेंगे के 11 के बा अच्छा पढ़ाते हैं सुनके बड़ा अच्छा लगा लाइक कर दीज हम समझ जाएंगे कि अच्छा पढ़ा रहें तो हां इसी तरह डिटेल में आपको पढ़ना है कंसर्प के साथ तो यह इंडियन आर्मी वाई-उ और नेवी का अगनी वीड का बैंच है और अगर आप CDS, FCAT, CAPF की भी तैयारी करना चाहते हैं या CISF, IT, BPSM, राइफल्स की तो आप उन बैंचे में आ सकते हैं डिफेंस का महा पैक भी है जिसमें सारे बैंचे जितने भी बैंचे से उसमें आप आ सकते हैं कोड़ आप वाई-332 लगा सकते हैं ठीक है तो यह आपका डिफेंस का महा पैक है जिसमें आपको कोड लगाना है कौन सा वाई-3-3-2 और इसमें आपको सारे बैंचे मिल जाएंगे ओके गईज और यहां पर आप देखें SSCJ या चुका है गाईज पढ़ाई शुरू तो electrical mechanical और civil का हमने यह selection kit बनाया है जिसमें आपको सब कुछ मिल जाएगा ठीक है यह Civil का 20 ज्युलाई से चल रहा है चलेगा 18 ज्युलाई से आपको मिलेगा mechanical का और 20 ज्युलाई से आपको मिलेगा electrical का यह महा पैक है भलब यह SSC का पैक है बाकी DDA और AII का भी बैंचे चल र मिल जाएंगे ठीक है तो कोड आपको पता हिए वाई 332 अगर आप जानना चाहते हैं तो एक काम कीजिए सीधे आप क्या करें कि ऐसे Google में आ जाए गूगल में आके आप अपड़ा 24-7 टाइप कीजिए पटाक से वेबसाइट पे जाईए पटाक से ओल ले लिजे के सिविल माहा पैक में जाएए कोड लगा ये वाई 332 और यहां पे अप्लाइगे जेए अब आपको ऐसे यू का बैच है जैसे कि यहां पे अगर आप कोड लगाते हैं वाई 332 तो यह आपको सिफ मिल जाएगा 799 अप्लोक्स ठीक है 799 में आपको यह मिल जाएगा हाँ बिलकुल और सिफ 799 में और अगर आप आर्मी में भी जाते हैं जैसे कि यहां पे डिफेंस में आप गए और यहां पे इंडियन आर्मी में भी गए तो यह इसका नया बैच भी आ चुका है ठीक है पुडाना वाला जो बैच है वो आपको यह अब जल्दी खतम होने व हीने तो यहां कमर का स्लो ठेक है आसा नहीं है कि अभी और अगर्स एंड में आपका यह एक्जाम होने वाला है तो पीछे मत हटिये पढ़ाई शुरू कर लीजे अभी भी नहीं किये तो वाई 332 टू थाउजन 184 में यह बैंच मिल जाएगा जिसमें आपको टेस सीरीज मि यहां पर यहां पर जाएं SSC JE में जाएं ठीक है यह सारे बैंचे जैसे कि आप अगर इलेक्रिकल के हैं यहां पर आपको जाना है कोड इस्तेमाल करना है कौन सा वाई 332 और अप्लाई कर दिना है बस तो यह आपका SSC का इलेक्रिकल का है for example उसी तरह से मेक्यानिकल और सिव लेकिन seats इसमें लिमिटे होते हैं तो इसलिए जल्दी ले लिजाएगा तो फिर आपको इसमें इन्रोल्मेंट मिलेगा अदरवाइस नहीं मिलेगा ठीक है so thank you for the session and मिलते हैं हम लोग एक बज़े पॉलिटी के क्लास में और रोज सुभे आट बज़े तो आपको पता है कि करेंट अफैस का एक भी क्रेशन नहीं छूटेगा आपको प्रॉमिस कर रहे हैं इसी तरह से मज़दार तरीके से पढ़ेंगे चीज़े आपको आपको आटोमेटिकली याद हो जाएंगे ठीक है हाँ तो आज जितने questions हमने नए वाले किया ना वो कल मैं फिर पूछूँगी याद करके आगेगा Thank you